हलो दोस्तों आज की वीडियो में आपन राजस्तार इस्टेट ओपन बोर्ट दस्य और बारवी के रिजल्ट दो जार तेईस की बात करने वाले है कि रिजल्ट दो जार तेईस है वो किस डेट को जारी होने वाला है किस दिन जारी होने वाला है तो आज की वीडियो में आपन complete इसके उपर डिसकस करने वाले हैं तो दोस्तो वीडियो के लास तक जुरूर बना रही है और हमारी चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दीजे बेल आइकन को प्रेस कर दीजे ताके आने वली जो भी वीडियो है उसका नोटिविशन आप तक पहुच जाए दोस्तो मैं बलवी ड्रावत हर्ष कलासस मदारपर यूटूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं दोस्तो राजिस्तान इस्टेट ओपन बोर्ड की बात करें तो दस्यों और बारवी के अभी जो एक्जाम चल रहे हैं ठीक है दस्यों और बारवी के जो एक्जाम है वो चल रहे हैं लगबख कमप्लेट होने वाले हैं ठीके दोस्तो तो अब इसके बाद आपके बहुत सारा मेरे पास कमेंट आ रहे हैं कि रिजल्ट कब जारी होगा होगे है तो 12 का फोर्म बढ़ना होगा उनको और 12 पास कर चुके है तो आगे वो कोलेज में एडमिशन लेना चाहते है तो रिजल्ट का आना बहुत ही ज़रूर ही है और टाइम पर रिजल्ट आ जाएगा तो आप 10 से 12 भी कर सकते हो 12 से आगे कोलेज में भी और अगर थाइम से नहीं आता है तो आपके क्या होता है कि सरकारी ओजों के जो परवहेश डेट होती है वो लिकल जाती है उसके बाद विद्यारती ना तो कोलेज में एडमिशन ले सकता है ना तो इधर करेचा ना उदर का तो इसलिए रिजल्ट से समंदे जो आपके डाउट है वो इस वीडियो में कप्लेट करने वाले हैं दोस्तों बात करें धस्य और बारी के रिजल्ट की तो लगबग आपका का 40 से 50 दिनों के अंदर अंदर आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाता है जो एक्जाम लास्ट हुआ है जिस मागों 10 या 12 का जिस दिन लास्ट एक्जाम होगा उससे आप 40 से 45 दिन मागों ठीक है तो यानि लगबग बात करें तो एक महीने से पंदरा दिन के अंदर अंदर आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाता है चालेस से पेतालेस दिन आप मान के चलो कि इतने दिनों में आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा जैसे कि अभी जून चल रहा है जून में एक्जाम समाप्त हो जाएंगे तो आपके जुलाइनी अगस्त मा आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा ठीके तो जो भी विद्यारती इस बार 10 या 12 एक्जाम दे रहे हैं तो विद्यारती ध्यान दे कि आपका रिजल 40-45 दिनों के अंदर अंदर जारी कर दिया जाएगा तो दोस्तों ऐसी वीडियो जानने के लिए हमारे चैनल पर बने रही है चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए